हेलो फ्रेंड, ज़्यादातर हम kalonji का प्रयोग अपने खाने में फ्लेवर बढ़ाने के लिए करते हैं, पर क्या आपको पता है कि इस इसे खाने से बहुत सारे फ़ायदे हैं। Kalonji को हम ब्लैक सीड के नाम से भी जानते हैं। तो आज मैं इसी kalonji से बनी एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूं जो आपको बहुत पसंद आएगी। इसके साथ ही इस वीडियो में मैं इसके फ़ायदे भी बताऊंगी, तो आप इसे पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने यहाँ पर सौ ग्राम kalonji लिया है। इसे मैंने रात भर भिगो कर रखा है। आप चाहे तो इसे चार से पाँच घंटे भी भिगो कर रख सकते हैं। अब इसे हमें पीसना है, तो इसे पीसने के लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है। तो उसमें मैं सारे kalonji डाल दूँगी और इसमें इसे मैं पीस लूँगी। तो इसे पीसने के लिए आप इसमें पानी का यूज़ ना करें, अगर ज़रूरत पड़े तो एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, आपको बिल्कुल इसी तरह इस इसे पीस लेना है। अब यहाँ पर मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं, जिसमें मैंने काजू, बादाम, किशमिश और मखाना लिया है। तो इसे हमें रोस्ट करना है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया है और इसमें मैं तीन से चार चम्मच घी डाल दूँगी। अब इसमें मैं काजू डाल रही हूँ और बादाम डाल रही हूँ। इन दोनों को हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो इसे मैं रोस्ट कर लेती हूँ। Kalonji हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम को भून लिया है, तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। ठीक इसी प्रकार मैं इसमें किशमिश और मखाने को भी भून लूँगी। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट को भून लिया है। अब इसका हम पाउडर बना लेंगे, पेस्ट बना लेंगे। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट को कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इसका पेस्ट इस हलवे में ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने खजूर लिया है, इसे भी हमें पीस कर पेस्ट बना लेना है। अब चलिए हलवा बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने कढ़ाई में तीन से चार चम्मच और घी डाला है। अब इसमें हम kalonji, पीसी हुई kalonji डाल देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, इसमें मैंने पीसी हुई kalonji डाल दी है। अब इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका सारा पानी सूख ना जाए। आप गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। हलवे को भूनते हुए मुझे एक मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हलवा बिल्कुल अच्छी तरह भून चुका है। तब इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो हलवा कड़वा हो जाएगा। इस स्टेज पर हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें हम सारे ड्राई फ्रूट डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट का पाउडर इस हलवे में ज़्यादा अच्छा लगता है।
अब यहाँ पर मैं गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ, तो इसमें दो सौ ग्राम गुड़ का पाउडर डाल दें। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पर गुड़ डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब इसमें आधा कप पानी डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। इसे मिक्स करने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे। अब इसमें मैं एक से दो चुटकी हल्दी डाल रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर दें और एक मिनट के लिए और पकाएं। ये लीजिए फ्रेंड, हमारा हलवा बनकर तैयार है। यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। Kalonji के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसे हम अचार, सब्जी वगैरह में डालते हैं।
Kalonji को हम ब्लैक सीड के नाम से भी जानते हैं। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। यह डायबिटीज़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ब्लड शुगर को कंट्रोल में करता है, हेयर फॉल को रोकता है, वज़न कम करता है, कैंसर के कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है।
इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, जॉइंट पेन में सहायक होता है, प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन भरपूर मात्रा में होती है।
Kalonji हमारे हीमोग्लोबिन को भी सुधारता है। आपको यह मेरी यह जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।